जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Smart Fauji Bhai में। तो साथियों, आज हम बात करने वाले हैं ssc GD भर्ती 2018 के बारे में। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखना और आपके मन में जो भी सवाल होंगे वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हर कमेंट्स का रिप्लाई दिया जाएगा। और जो भी कैंडिडेट्स चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं उनसे मेरी यही रिक्वेस्ट रहती है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। साथियों, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में क्या खास है, क्योंकि ये जो तीन सवाल है दोस्तों आजकल कैंडिडेट्स को जो है वो बहुत परेशान कर रहे हैं, ठीक है। वो तीन सवाल क्या है? सबसे पहला सवाल है दोस्तों कि Final merit कब आएगी, ठीक है ना, फाइनल result कब तक आएगा। दोस्तों फाइनल result मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि आपका जो नोटिफिकेशन के अनुसार देखा जाए तो 20 नवंबर के बाद जो आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा एसएससी की साइट पर, उसके बाद जो है वो आपको ये बता दिया जाएगा, जो कल मैंने आपको वीडियो भी में बता दिया था कि उसमें आपको एक एग्जैक्ट डेट जो है वो दे दी जाएगी रिज़ल्ट की। तो वो रिज़ल्ट की एग्जैक्ट डेट, एक्सपेक्टेड डेट जो है दोस्तों वो है दिसंबर 25 के बाद ही, ठीक है। आपका रिज़ल्ट जो है दिसंबर 25 के बाद ही बनेगा, ठीक है। दिसंबर 25 के बाद आपका रिज़ल्ट बनेगा, दिसंबर 25 से लेकर जनवरी फर्स्ट वीक तक, ठीक है, जनवरी 2021 के फर्स्ट वीक तक, ठीक है, फर्स्ट वीक तक आपका जो है रिजल्ट जारी हो सकता है विद फोर्स एलोकेशन, ठीक है, फोर्स एलोकेशन के साथ आपका रिजल्ट जारी हो जाएगा। ये 100% है और टेंटेटिव है, इसमें थोड़ा बहुत चेंजेस हो सकता है, अदरवाइज़ कुछ नहीं होगा, ठीक है। और दूसरी बात आजकल कैंडिडेट्स को परेशान करती है दोस्तों कि Final merit कितनी बढ़ सकती है। बहुत सारे कैंडिडेट्स ये कमेंट्स करते हैं कि सर मेरे पाँच मार्क्स ज़्यादा है, मेरे आठ मार्क्स ज़्यादा है, मेरा होगा सिलेक्शन या नहीं। तो दोस्तों सिंपल सी बात मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ, जिनके भी चार या पाँच से ऊपर मार्क्स हैं वो तो बिल्कुल ही निश्चिंत रहिए, ठीक है, उनका हंड्रेड परसेंट होगा, चार या पाँच मार्क्स, ठीक है। इससे ऊपर जो है वो बहुत ही मतलब सेफ जोन में है, वो उनका हंड्रेड एंड वन परसेंट होगा, ठीक है। ये इतनी मैं बात आपको कह सकता हूँ डेफिनेटली अपनी फुल श्योरिटी के साथ, ठीक है, क्योंकि इतनी मेरिट इस बार नहीं बढ़ेगी, Final merit ये डेफिनेटली है। और ऑल ओवर इंडिया की बात करूँ मैं तो कुछ स्टेट तो ऐसे हैं जैसे साउथ, ठीक है, साउथ साइड चले जाओ आप तो वहाँ पर जो है वो जितनी वैकेंसी हैं उनसे भी कम कैंडिडेट्स है और मेरिट कितनी गई है थर्टी थ्री परसेंट, ठीक है, ओनली पास मार्क का मेरिट है उनकी, जितने पास हुए हैं उतने ही उठाए उन्होंने। और जैसे आंध्र प्रदेश साइड देखो आप या तमिलनाडु साइड, एक दो मैंने कट ऑफ भी बनाई थी वहाँ पर, जैसे ढाई सौ वैकेंसीज हैं, ठीक है, तो कैंडिडेट्स फाइनल डीएमई के लिए कितने अवेलेबल थे, 120, इस तरह से रेशो है। तो मतलब डीएमई के लिए पूरे कैंडिडेट्स नहीं मिले तो उनकी क्या मेरिट बढ़ेगी आप सोचो। तो बहुत आप चेक कर सकते हैं नोटिफिकेशन में मैंने वीडियो बनाई विद प्रूफ के साथ, ठीक है, उनकी कट ऑफ सेलेक्ट करके दिखाई भी हुई है। तो मेरिट जो है इस पर मैं ज़्यादा नहीं बोलता हूँ, ऑल इंडिया बेस पे बता रहा हूँ मैं, ठीक है।
मैक्सिमम जनरल की जो है वो 2.5 से थ्री मार्क्स इंक्रीज हो सकता है। और जो ओबीसी की जो है दो से 2.5 और एससी एसटी की जो है वो वन वन से 1.5 ठीक है। एससी और एसटी की जो है वो एससी और एसटी की जो है वो एक से लेकर 1.5 ठीक है। और जो ओबीसी की बात करूँ मैं यहाँ पर ओबीसी वो है दो से 2.5 मार्क्स, ठीक है। और यहाँ पर जनरल की बात करें तो जनरल, ठीक है, जनरल की बात करें तो 2.5 से थ्री मार्क्स, ठीक है। ये मैक्सिमम से मैक्सिमम ली है दोस्तों, इससे ऊपर नहीं जाएगी हंड्रेड एंड टेन परसेंट, ठीक है। इससे ऊपर कोई भी नहीं बढ़ेगी। अगर वैकेंसीज बढ़ती हैं तो ये भी डाउन हो जाएगी, ठीक है। अब जो आपका तीसरा मेन सवाल है दोस्तों वो है वैकेंसीज, ठीक है। ये पच्चीस हज़ार वैकेंसीज का जो हमारा मुद्दा चला हुआ था, इसके लिए राजघाट भी गए, तरह तरह के कैंपेन भी चलाए हम लोगों ने, तो क्या सच में पच्चीस हज़ार के समथिंग वैकेंसीज बढ़ेंगी या नहीं? तो दोस्तों इतना मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि जो आपकी पच्चीस हज़ार वैकेंसीज़ की बात आती है, ये तो सरकार को भी पता है, रणबीर सर ने मेमोरेंडम भी दे दिया है एसएससी चीफ को, सीआरपीएफ को और महामहिम राष्ट्रपति जी को भी अवगत कराया है इस बारे में कि तकरीबन जो है हमारे 85,000 जो है वो मेडिकल फिट कैंडिडेट्स है। कई कैंडिडेट्स यहाँ पर कमेंट्स कर रहे थे कि सर आपको कैसे पता कि 85,000 जो है वो मेडिकल फिट कैंडिडेट्स है। दोस्तों तो पता ये किसी को भी नहीं, अभी एसएससी ने भी ऑफिशियल वेबसाइट पर अपना कुछ भी नहीं डाला हुआ इसके बारे में कि कितने कैंडिडेट्स हैं, लेकिन एक अनुमान तरीके पे बताया उन्होंने कि लगभग पचासी हज़ार के समथिंग फिट हैं, ठीक है, अप्रोक्स माना हुआ है। तो वो उस बेस पे बताया कि पच्चीस हज़ार के समथिंग और ऑल मेडिकल फिट कैंडिडेट यहाँ पर ये बताया था कि ऑल मेडिकल फिट कैंडिडेट्स को ज्वाइनिंग दिलवाई जाए। तो दोस्तों इस बार वैकेंसीज बढ़ने के जो आसार हैं वो मेरे को फुल लगते हैं, क्योंकि बहुत तरह तरह की मैंने आपको वीडियो बना के दी थी कि आईटीबीपी और बीएसएफ को बोला हुआ है कि बटालियन, न्यू बटालियन जो है, न्यू बटालियन जो है वो बनाने के लिए बीस से पच्चीस, ठीक है। तो उस केस में भी आपके जो है वो वैकेंसी बढ़ने के चांसेस हैं। प्लस फिर हमारा जो ट्विटर अभियान और जो दिल्ली राजघाट धरना प्रदर्शन था उसके बारे में तो बहुत सारी जो वो है कुछ कारण हैं जिसके चलते हमारी वैकेंसी बढ़ सकती हैं। पच्चीस ना बढ़े दोस्तों तो मुझे इतना तो श्योरिटी है कि बारह हज़ार की समथिंग जो वैकेंसीज हैं आपकी हंड्रेड एंड टेन परसेंट बढ़ेंगी। या आप बेशक देख लेना, एक या डेढ़ महीना आप वेट करो, आपको ये देखने को मिलेगा बारह हज़ार के समथिंग जो वैकेंसीज हैं आपकी ये बढ़ेंगी ही बढ़ेंगी, ठीक है। तब तो आपकी मेरिट जो और डाउन हो जाएगी, ठीक है। बारह हज़ार के समथिंग जो वैकेंसीज हैं आपकी डेफिनेटली बढ़ेंगी और जो मेरिट है आपकी, जो फाइनल मेरिट है वो और डिक्रीज़ होगी। प्लस उसके साथ आपको क्या चाहिए, वेटिंग लिस्ट, ठीक है। वेटिंग लिस्ट आएगी तो आप सभी को जो है वो दोबारा दूसरे कैंडिडेट्स को भी मौका मिलेगा। और इनकी जितनी भी अभी साठ हज़ार के समथिंग वैकेंसीज हैं, अगर ये साठ हज़ार मेडिकल फिट सेलेक्ट करते हैं दोस्तों तो <clears throat> तो इनके जो फाइनल सिलेक्शन होगा दोस्तों, जब ज्वाइनिंग होगी तो मुझे नहीं लग रहा है कि चालीस हज़ार कैंडिडेट्स भी ज्वाइनिंग करेंगे, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स की सिलेक्शन यहाँ से वहाँ अदर स्टेट जॉब में हो गई है, फिर कई आर्मी में चले गए हैं, अदर अदर तरह तरह के वो डिपार्टमेंट में सेलेक्ट हो चुके तो वो इसमें नहीं आएँगे, तो वो फाइनली इसको ड्रॉप कर देंगे। तो किसी को अपनी प्रेफरेंस सही नहीं मिलेगी, फर्स्ट चॉइस नहीं मिलेगी, तो वो भी इसको ड्रॉप कर देगा। तो साठ हज़ार से मुझे नहीं लग रहा कि चालीस हज़ार भी फाइनल ज्वाइन होंगे। अगर ये पचासी हज़ार ऑल मेडिकल फिट कैंडिडेट्स को ज्वाइनिंग करवाते हैं, suppose that all medical fit candidates को ज्वाइनिंग करवाते हैं तकरीबन पचासी के, तब जाके इनकी जो है साठ के फिल होगी लास्ट में, ठीक है, हंड्रेड एंड वन परसेंट, क्योंकि उसमें से भी बहुत सारे कैंडिडेट्स यहाँ वहाँ हो गए हैं, बहुत सारे स्टेट पुलिस में चले गए हैं, कोई कहाँ कोई कहाँ, तो इस तरह से इनका सिनेरियो रहेगा, तब जाके साठ के फिल होगी, नहीं तो फिर वैकेंट चली जाएंगी पोस्टें सारी। तो दोस्तों ये थे आज आपके तीन सवाल। I hope कि आप सभी को अच्छे से इनका आंसर मिला होगा। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए नेक्स्ट वीडियो किस बेस पे चाहिए, आप बताएंगे उसी बेस पे हम वीडियो बना के आपको दिखा देंगे, ठीक है। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।